हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv coaching classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई भी बेहतर चल रही होगी। बच्चों, क्लास-11th Chemistry में Chapter-6, जिस चैप्टर का नाम है साम्यावस्था, इसमें जो भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है मैं लेकर आया हूं, इसे आप लोग तैयार कर लेना। इसके पहले हमने जैसे चैप्टर 1, चैप्टर 2, मतलब 5 तक हमने जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड किया है वो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। इसलिए मैं हमेशा कहता हूं बच्चों, टेलीग्राम में ज्वाइन कर लें, डिस्क्रिप्शन पे आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहां पे भी हम क्वेश्चन शेयर कर देते हैं। बाकी बाद में आप 12th class में जाओगे तो आपको वहां पे विशेष रूप से तैयारी कराया जाता है और वहां पे आपको पूरा जो 12th class का सिलेबस का लिंक मिल जाता है। तो आप लोग टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करें, Shiv coaching classes के नाम से है। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं बच्चों। आज का पहला प्रश्न यहाँ पर देखेंगे जिसे आपको तैयार कर लेना है। बफर विलयन किसे कहते हैं, बफर विलयन के प्रकार तथा उपयोग। अब इसमें कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, बफर विलयन किसे कहते हैं समझाइए। इसका कभी-कभी बोल देता है कि अम्लीय बफर किसे कहते हैं या क्षारीय बफर विलयन किसे कहते हैं, उदाहरण दीजिए। कभी-कभी क्वेश्चन पूछा है बच्चों की बफर विलयन का उपयोग, मतलब एक ही टॉपिक पर कई क्वेश्चन रिपीट कर दिया जाता है, इसलिए आप लोग बफर विलयन का टॉपिक पढ़ लेंगे। सबसे बड़ी बात, अभी टिप्पणी लिखने को आया था पिछले साल, समायन प्रभाव और विलेयता गुणनफल किसे कहते हैं। समायन प्रभाव और विलेयता गुणनफल काफी महत्वपूर्ण है, सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड है। पीएच मान क्या है स्पष्ट कीजिए। प्रश्न क्या है बच्चों, पीएच मान क्या है स्पष्ट कीजिए। आगे देखिए, द्रव्यानुपाती क्रिया का नियम, द्रव्यानुपाती क्रिया का नियम सिद्ध कीजिए केपी और केसी। केसी बराबर आपका केपी बराबर है KC R T power del N, मतलब केसी और केपी में संबंध है, केपी और केसी कह सकते हैं, केपी और केसी में संबंध है। द्रव्यानुपाती क्रिया का नियम। और यहाँ पे देखो ओस्टवाल्ड का तनुता नियम तो है ही है, लेकिन उतना ही महत्वपूर्ण गुल्डबर्ग एवं बागे का जो नियम है द्रव्यानुपाती क्रिया का नियम। तो ये दो क्वेश्चन बन गया, यहां से दो क्वेश्चन बन गया आपका, ध्यान रखना। ओस्टवाल्ड के तनुता का नियम यहां से आपका है, ली सातेलिए का नियम, ली सातेलिए का सिद्धांत भी हो सकता है या ली सातेलिए का नियम। अम्ल व क्षार की अवधारणा लुईस के आधार पर, आर्हेनियस के आधार पर। लुईस के आधार पर लुईस अम्ल या लुईस क्षार किसे कहते हैं समझाने के लिए पूछ दिया जाता है क्वेश्चन। साथ में बच्चों संयुग्मी अम्ल या संयुग्मी क्षार से आप क्या समझते हैं, टिप्पणी लिखने के लिए पूछा जाता है। संयुग्मी अम्ल और संयुग्मी क्षार। तो कहने को 8 प्रश्न है बच्चों, लेकिन बहुत छोटे-छोटे भी प्रश्न हैं और आप लोग पूरा अच्छे तरीके से तैयार कर लेना। और आप लोग ये बताएं कि किस टॉपिक पर आपको डाउट है, उस टॉपिक पर मैं वीडियो बना दूंगा। जैसे मान लीजिए बफर विलयन ही आपसे समझ में नहीं आ रहा, पीएच मान की अवधारणा ही नहीं बन रहा है, और वैसे भी आप क्वेश्चन सर्च कर दोगे, Shiv coaching classes लिखोगे तो आपको मिल ही जाएगा। हमारे चैनल पे आप लोगों को इतना हेल्प किया गया है। ओके, तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके जरूर शेयर करना। जय हिंद, वंदे मातरम।